हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे प्राचीन यूनान के बारे में। और इस चैप्टर का ये पहला पार्ट होने वाला है, सेकंड पार्ट हम दूसरे वीडियो के अंदर में कवर करने वाले हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, MA History का syllabus चेंज हो चुका है, जिसके कारण से हम क्या देखते हैं कि जो भी आप चैप्टर पढ़ रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, तो इसके आगे और पीछे के जो चैप्टर होंगे एक दूसरे से इंटरलिंक करते हैं। इससे पहले UNIT 4 के अंदर में मैंने पर्शियन एम्पायर के बारे में पढ़ाया था, फारसी साम्राज्य के बारे में। अब देखो, यहाँ पे हम यूनान के बारे में पढ़ने वाले हैं, पर आपको पता होना चाहिए कि जो फारसी अंपायर के अंदर में, जो पर्शियन अंपायर के अंदर में जो शासक थे, चाहे आप दायरस प्रथम की बात करो, साइरस महान की बात करो, या जो भी उनके पुत्र आए उनकी बात करो, तो उन्होंने यूनान पे इन्विजन किया, आक्रमण करने की कोशिश करी, आक्रमण किया, हारे जीते, ठीक है। तो वो किस प्रकार की स्थिति रही होगी उस समय पे, ठीक है, क्या कारण रहे होंगे और क्या कूटनीति तरीके से यूनान को जीतने का कोशिश किया गया होगा, वो सारा कुछ का आपको जानकारी होना चाहिए। तो उसके लिए सजेस्ट करूंगा कि जो पीछे की वीडियोज़ हैं उसको भी देखते जाएं, जिससे आपको पीछे की जो चीज़ें हैं वो भी क्लियर हो और आगे आप बढ़ सको। साथ साथ में MA History के अंदर में जो भी बदलाव हुआ है, जो भी syllabus के अंदर में चेंजेस हुआ है, चाहे न्यू बुक ऐड हो, चाहे किस तरीके से क्या चीज़ें बदलने वाली है चीज़ें, उसके बारे में अगर आपको ज़्यादा डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए तो डायरेक्टली आपको करना क्या है, The E Nub Info पे जाना है, नब इन्फो पे जाना है। वहाँ पे हमारी जो दूसरा चैनल है उसको भी लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है और वहाँ पर जो भी आपके कॉलेज से रिलेटेड अपडेट है वो टाइम टू टाइम यहाँ पे मिलता रहने वाला है आपको, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं प्राचीन यूनान को। देखो, प्राचीन यूनान को एक सभ्यता के केंद्र के तौर पे जाना जाता है कि भाई प्राचीन यूनान मतलब क्या, एक बड़ा सभ्यता का केंद्र जहां पर हर चीज़ सही तरीके से विकसित हुआ। यहाँ पे आप बात करोगे तो बहुत सारे आइडियोलॉजिस्ट देखने के लिए मिलते हैं, इतिहासकार देखने के लिए मिलते हैं और हर क्षेत्र के विशेषज्ञ देखने के लिए मिलते हैं। पर इसका एक अपवाद माना जाता है कि कभी भी ये विकास प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाया। विकास का जो एक स्वरूप होता है साम्राज्य के रूप में या फिर क्षेत्रीय विस्तार के दृष्टि से देखोगे तो कभी भी एक राजनीतिक राज्य नहीं बन सका, ये माना जाता है। देखो, अब यहाँ पे हम ये तो समझ गए कि क्या है यूनानी सभ्यता, साथ साथ में आपको भौगोलिक स्थिति भी पता होना चाहिए। अकामेंदियाई जो साम्राज्य था, जिसको हम पर्शियन एम्पायर के तौर पे भी जाना जाते हैं, वो जब अपना निर्माण कर रहे थे साम्राज्य का, जब साम्राज्य का विस्तार कर रहे थे, तो जो उनका विस्तार क्षेत्र था वो पश्चिम एग्जिन सागर के तट तक फैला हुआ था और पूर्व में हिंद कुश की पहाड़ी तक फैला हुआ था। तो एक बड़ा साम्राज्य विश्व में उस समय पे एक सबसे बड़े साम्राज्य के तौर पे स्थिर था, ठीक है, उपस्थित था अकामेंदियाई साम्राज्य या फिर पर्शियन एम्पायर। साथ साथ में यूनानी की जो अनातोलिया कई सारी बस्तियां थी, वो भी अनातोलिया की कई सारी यूनानी बस्तियां भी उसके अंदर में शामिल थी, पर्शियन एम्पायर के अंदर में शामिल थी। तो उनके अंदर में गया कैसे, तो उन्होंने जो भी जो शासक था पर्शियन एम्पायर का, अकामेदियाई साम्राज्य का, उन्होंने बार बार इसका इन्विजन किया। चाहे आप साइरस महान की बात करो, उसने भी ट्राई किया इन्विजन का। उसके बाद जो उसका पुत्र आया कैम्बिसिस, उसने भी ट्राई किया। दारियस प्रथम ने भी ट्राई किया। दारियस प्रथम का जो पुत्र आया उसने भी ट्राई किया। तो उस तरह से पूरा एक सीरीज चलता आ रहा था जहाँ पे यूनान को बार बार टारगेट किया गया। अगर आप दारियस प्रथम की बात करो तो दारियस प्रथम ने क्या किया था, एक लेटर लिखा था यूनान को प्रॉपर कि हम आपको इन्विजन करने वाले हैं, आप हमारे अधिपत्य को स्वीकार कर लो, ठीक है। तो यूनान ने इसको मानने से इनकार कर दिया था, इन्विजन को नहीं माना था। जिसके बाद दारियस प्रथम ने क्या किया था कि जो यूनान के संप्रभात वर्ग है, कुलीन वर्ग है, उसको अपने साथ मिला लिया था, खरीद लिया था एक तरह से मान लो, ठीक है। और उसके साथ मिलकर धोखेबाजी करके यूनान के ऊपर में कब्जा करवाया था। यूनान की कई सारी बस्तियां दारियस प्रथम के अंडर में आ गई थी। जिसके बाद जो उसका पुत्र था, ठीक है, जेरेक्स करके उसका पुत्र था दारियस प्रथम का, उसने क्या किया था कि युद्ध करने के लिए यूनान से कई सारे अलग अलग तरीके ढूंढे उसने। जल और स्थल दोनों पे युद्ध करने के लिए समुद्री रास्ते भी उसने उपयोग किए, समुद्री जहाज़ों का निर्माण किया, उसका भी उपयोग किया गया, समुद्री मार्ग पे भी लड़ा गया। तो कई तरीके से अलग अलग तरीके से उसने लड़ने की कोशिश करी, यूनान को विजय पाने की कोशिश करी। अंततः यूनान जीत जाता है और वो हार होती है उसकी, ठीक है। इसके बाद मैं आगे बात करूँ दोस्तों तो यूनान का जो केंद्रीय क्षेत्र जो दक्षिणी यूरोप में एक अनियमित आकार वाला द्वीप के तौर पे जाना जाता है, जो पश्चिम में आयोनियन सागर से घिरा हुआ है, पूर्व में एजियन सागर से और दक्षिण में भूमध्य सागर से घिरा हुआ है। तीनों ओर वो सागर से घिरा हुआ है। प्रायद्वीप का दक्षिणी हिस्सा जो है हथेली के आकार का है, जो भूमध्य सागर से घिरा हुआ है। इसे पोलोपानेस के नाम से जाना जाता है, पेलोपानेस के नाम से जाना जाता है। साथ साथ में यहाँ पे आप देखोगे पश्चिम अनातोलिया और यूनानी प्रायद्वीप का जो एजियन सागर है दोनों ओर अवस्थित है, ठीक है। पश्चिम तोलिया, पश्चिम में जो है अनातोलिया और यूनानी जो प्रायद्वीप है वो एजियन सागर के दोनों ओर अवस्थित है। मतलब एक बीच में सागर हो गया, एक तरफ अनातोलिया और एक तरफ में यूनानी सभ्यता, ठीक है। ये इस तरीके से विकसित हुआ है, इस तरह से बना हुआ है। साथ साथ में एजियन जो सागर है यूनानी, प्राचीन यूनान के जो भौगोलिक केंद्र के तौर पे भी इसको जाना जाता है। और जो एजियन सागर के आसपास में जो पूरे छोटे छोटे द्वीप, कई सारे द्वीप के तौर पे जो यूनानी सभ्यता का ही मतलब पार्ट है, यूनान का ही पार्ट है, ये रहता है। तो ये आपने भौगोलिक स्थिति समझ ली कि यूनान की भौगोलिक स्थिति क्या थी और उसके आसपास का राजनीतिक स्थिति क्या थी, वो भी मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया। आगे बढ़ते हैं, इस चैप्टर के अंदर में किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स हमें कवर करने हैं, उसके बारे में डिटेल में चर्चा करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं बताऊँ आपको तो इस चैप्टर के अंदर में, प्राचीन यूनान वाले चैप्टर के अंदर में हमने इसको दो पार्ट में कवर करेंगे। तो पहले पार्ट के अंदर में हम पढ़ने वाले हैं आरंभिक यूनानी सभ्यताओं के बारे में। स्टार्टिंग की यूनानी सभ्यता थी किस प्रकार की, तो इसके अंदर में तीन प्रकार की सभ्यता आती है, जिसको हम बात करते हैं मिनोआई सभ्यता, माइसीनियाई सभ्यता और अंधकार युग के नाम से हम जानते हैं। तो इन तीनों को हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं और तीनों ही टॉपिक इस सिर्फ इस पार्ट के अंदर में हम कवर करेंगे, इसके अलावा कोई और टॉपिक नहीं रहने वाला है। सेकंड पार्ट जो हमारा वीडियो का होगा जिसमें हम बात करेंगे पुरातन और क्लासिकी युग के बारे में। देखो जो पूरी पूरा यूनानी सभ्यता है उसको हम दो पार्ट में स्टडी करते हैं, एक पूरे टाइम पीरियड को। फॉर एग्जाम्पल एक पूरा टाइम पीरियड है, इसको हमने दो पार्ट में बांट दिया। एक पार्ट के अंदर में हमने बोला भाई कि इस वाले पार्ट का नाम है आरंभिक यूनानी सभ्यता, ठीक है, आरंभिक यूनानी सभ्यता के तौर पे हमने इसको मान नाम दे दिया, जिसको हमने तीन पार्ट के अंदर में इसको भी बांट रखा है, ठीक है। और दूसरे वाले का नाम दे दिया पुरातन और क्लासिकी युग, ठीक है। तो ये जो पुरातन और क्लासिकी युग था क्या एक अपडेटेड वर्जन था, ठीक है, यूनानी सभ्यता का एक अपडेटेड वर्जन था जहाँ पे नई नई चीज़ें हो रही थी, किस तरह से उन्होंने विकास करना शुरू किया उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं, ठीक है। इसके अंदर में कई सारे क्वेश्चन क्वेश्चन जो बनेंगे सेकंड पार्ट के अंदर में, जिसमें दास प्रथा, किसानों की स्थिति, इस तरह के क्वेश्चन रहते हैं। बट आपका जो फर्स्ट पार्ट है इसके अंदर में सिर्फ क्वेश्चन आता है आरंभिक यूनानी सभ्यता क्या है, किस प्रकार की स्थिति रही, किन किन पार्टों में इसको पढ़ते हैं, तो ये सारे क्वेश्चन बनकर आते हैं और उसी के रिलेटेड हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहला आपका आता है मिनोआई सभ्यता, ठीक है। मिनोआई सभ्यता की अगर हम बात करें तो प्राचीन यूनान की सबसे पुरानी सभ्यता के तौर पे जानी जाती है। इस क्षेत्र की जो पहली कांस्ययुगीन सभ्यता को माना जाता है, ये जो क्षेत्र है पूरा जो ये इलाका है इसको प्रथम यूनानी कांस्ययुगीन सभ्यता, कांस्ययुगीन का मतलब क्या, जहाँ पे पहली बार कांस्य का उपयोग किया गया, उस तरह से भी माना जाता है कि इस क्षेत्र के अंदर में, यूनान के अंदर में सबसे पहली बार कांस्य का उपयोग किया गया होगा। ये जो सभ्यता है तीसरी शताब्दी से शुरू होकर, ठीक है, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से शुरू होकर 1400 ईसा पूर्व तक चलती रही, ये माना जाता है। इस सभ्यता के संबंध में अब जो प्रारंभिक जानकारियां मिलती हैं वो बीसवीं बीसवीं शताब्दी से सर ऑथिस इवन द्वारा जो खुदाई की गई थी उसके फलस्वरूप प्राप्त होती है। जो भी हमें जानकारी मिली वो किससे मिली है, तो जो पुरातात्विक सर्वेक्षण की जाती है, पुरातात्विक विभाग के द्वारा जो खुदाई की जाती है, जिसके अंदर में सर ऑथिस इवन का जो नाम आता है, उनके जब खुदाई की गई उनके द्वारा, तब हमें इस सभ्यता के बारे में जानकारी मिलती है, जिसे हम मिनोआई सभ्यता बोलते हैं। इस सभ्यता का अगर नाम देखोगे कि क्या नाम था, किसके नाम पर पड़ा, तो राजा मिनोस के मिनोस के नाम पर इस सभ्यता का नाम रखा गया। इस सभ्यता की जो अवशेष की खुदाई के दौरान में कई शहरों, राज्य, कॉनिकेस, फाइमेट्स और मलिया जैसे मिली मिलते हैं। ये अलग अलग तरह के चीज़ें हैं, ठीक है, अवशेष हैं जो खुदाई के दौरान में मिलते हैं। शहर के अंदर में जैसे कनोकस, मतलब अलग अलग तरह के जो शहर थे वो वहाँ पे इन चीज़ों का साक्ष्य मिलता है, इस राज्य से रिलेटेड साक्ष्य मिलता है। ये जो नाम है कनोमेसिस, ये हो गया, ये ये हो गया मलिया, तो ये सारे जितने भी नाम हैं ये सारे एक शहर के नाम हैं जो मिनोआई सभ्यता के अंदर में थे और इन्हीं जगहों पे खुदाई के बाद कई सारे अवशेष हमें देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। ये शहर राजनीतिक केंद्र होने के साथ साथ में सभ्यता का व्यापारिक केंद्र के तौर पर भी विकसित हुए। इसके अंदर में भेड़ पालन, ऊन प्राप्त करने के लिए साथ साथ गेहूं और जैतून की खेती भी किया करते थे। भेड़ पालन का तो मेन मकसद ही ऊन के ही खेती, ऊन के लिए ही होता था, ऊन प्राप्ति, और खेती के अंदर में गेहूं और जैतून की खेती की जाती थी। व्यापार का जो पुनः वितरण जो था उसके अंदर में शहर वो उत्पादन जो था शहर भी भेजा जाता था, ये भी इसके प्रमाण मिलते हैं। अब इस तरह का प्रमाण किस प्रकार से मिलता होगा, तो नॉर्मली अगर आप हड़प्पा सभ्यता आपने पढ़ा होगा तो आपने ये देखा होगा कि कई सारी चीज़ें जो सिमिलर चीज़ें थी वो एक जिससे एक जगह पे ना होकर कई जगह पे हमें देखने के लिए मिली। ठीक है, तो एक जगह पे मेन तो केंद्र ये था, मान लो केंद्र ये रहा कि ये है लोथल में चीज़ें मिल रही हैं, केंद्र ये है, पर वहीं पर देखोगे कालीबंगन के अंदर में भी वो चीज़ें अवेलेबल है, वो चीज़ें मिल रही हैं। तो ये मान के चला गया कि लोथल अगर केंद्र है और यहाँ पे मिल रही है तो व्यापारिक स्वरूप के कारण से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा होगा। तो सेम यहाँ पे व्यापार और पुनः वितरण की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे समझ में आता है कि शहरों के अंदर में भी इनके उत्पाद जो था, जो प्रोडक्शन था, जो प्रोडक्ट था, वो यहाँ पे भेजा जाता होगा, बेचा जाता होगा, ये मानकर चलते हैं। इस सभ्यता में व्यापार भी अच्छे पैमाने पर किया जाता था। इस सभ्यता के व्यापारिक जो संपर्क था मिस्र से, अनातोलिया से, लेबनान से और लेबनान के समुद्री तट और एजियन सागर के रास्ते भी होता था, ये मानकर चलते हैं। क्योंकि जो इसके आसपास का जो क्षेत्र था वो भी विकसित क्षेत्र था और वहाँ पर भी इनके जो प्रोडक्ट थे, जो वस्तुएं थे, व्यापारिक जो साक्ष्य प्रमाण मिलते हैं वो देखने के लिए हमें मिल जाता है। इनकी लिपि जो थी, लिखने पढ़ने की जो लिपि थी वो लीनर लीनियर ए के नाम से जाना जाता है, ये आप याद जरूर रखना, लीनियर ए के नाम से मिनोआई सभ्यता का लिपि को जानते हैं। इस लिपि इस लिपि ने लोगों के व्यापार आदि क्षेत्र में बढ़ावा दिया, ठीक है, ये मानकर चलते हैं। इस लिपि को अभी तक नहीं पढ़ा जा सका। यह सभ्यता 1400 ईसा पूर्व के आसपास समाप्त हो गई थी। इस सभ्यता का पतन के कारण दक्षिण एजियन सागर में उठने वाले ज्वालामुखी का विस्फोट माना जाता है। देखो 1400 ईसा पूर्व के अंदर में जब सभ्यता समाप्त हुई तो उसका मेन रीजन ये माना गया जो, जो दक्षिण एजियन सागर है वहाँ पे ज्वालामुखी था और उसके अंदर में जो विस्फोट हुआ, जो फटा वो, ठीक है, तो उसके कारण से माना गया कि ये सभ्यता अंत हुई होगी। साथ साथ में यहाँ पे इसके कारण से भयंकर प्राकृतिक आपदाएं और विपदाएं जो भी थी वो भी आई सभ्यता को, मतलब वहाँ पे सभ्यता को ख़त्म कर दी प्राकृतिक आपदाओं द्वारा, ये मानकर चला जाता है। धीरे धीरे यूनान की भूमि पर जो क्रीट है, क्रीट आकर बसने वाले लोग अपने वर्चस्व को कायम कर लिया। क्रीट होता क्या है तो आइसलैंड ऑफ ग्रीक के नाम से जाना जाता है इसको, मतलब एक आइसलैंड है, द्वीप है जो ग्रीस का, यूनान का एक द्वीप के तौर पे इसको जाना जाता है। यूनान का जो इंग्लिश नेम है उसको ग्रीस भी बोलते हैं। कई बार आ जाए ना ग्रीस की प्राचीन सभ्यता बताइए क्या थी, या आरंभिक सभ्यता किस प्रकार की, ग्रीस की आरंभिक सभ्यता किस प्रकार की है, तो भी आपको यूनान के बारे में ही लिखना है। क्योंकि कई सारे जो लास्ट ईयर में कई सारे स्टूडेंट थे, मैंने ऐसे देखे कि क्वेश्चन में ग्रीस लिख के आ गया तो उन्होंने क्वेश्चन छोड़ दिया। जब मैंने बोला उन्हें यूनान वाला क्वेश्चन तो आया हुआ था, आपने लिखा क्यों नहीं, तो बोलते कि सर यूनान वाला क्वेश्चन कहाँ था। फिर उनको जब दिखाए तो अरे यार सर यूनान को ग्रीस बोलते हैं क्या, मुझे पता ही नहीं था। तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे यूनान को ही ग्रीस बोला जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका मिनोआई सभ्यता पूरा था, जहाँ पे किस तरीके से ग्रो किया उसने वो भी मैंने बताया, व्यापार का आधार क्या था वो भी मैंने आपको समझाया, उनका पढ़ने लिखने के लिए लिपि का उपयोग किस प्रकार से किया गया, लिपि का उपयोग व्यापार में किस प्रकार से किया गया, ठीक है, और साथ साथ में उनका पतन कैसे हुआ ये भी यहाँ पे मैंने आपको क्लियर किया। आगे हम बात करते हैं सेकंड सभ्यता के उधर। जो हमारा सेकंड सभ्यता आता है उसको हम कहते हैं माइसीनियाई सभ्यता, ठीक है। माइसीनियाई सभ्यता, यहाँ पे जो थोड़े नाम है वो थोड़े अलग अलग नाम है, तो जो भी अगर कहीं पे मेरे से गलत निकल रहा है मुँह से तो आप उससे मैं कोशिश, आप कोशिश कीजिएगा, क्षमा प्रार्थी मैं पहले से ही बोलूँगा आपको, आप एडजस्ट करने की कोशिश कीजिएगा। और ये जो नोट्स हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आपको कवर हो जाएगा कि हाँ क्या नाम था, एग्जैक्ट नाम क्या पढ़ना था। अगर आप बहुत इंटेलिजेंट हैं, आपकी टंग बहुत अच्छी वर्क करते हैं, तो then you can understand easily, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, तो हम यहाँ पे बात करते हैं माइसीनियाई सभ्यता के बारे में। तो माइसीनियाई सभ्यता के अंदर में जो सभ्यता था, पूरा कालक्रम अगर आप देखोगे, पूरा टाइम पीरियड देखोगे तो 1600 से लेके 1200 ईसा पूर्व के बीच का टाइम पीरियड माना जाता है, जिसका अगर आप खुदाई का श्रेय देखोगे, इसको भी खुदाई के जरिए ही इसके अवशेष मिलते हैं। जैसे ऊपर वाले का खुदाई का श्रेय क्या था, मिसियोनियाई सभ्यता का खुदाई का श्रेय किसको जाता है, याद है आपको नाम, अभी मैंने नाम बताया था आपको। तो वहाँ पे नाम जो आपका श्रेय जाता है पूरा, जो इसका खुदाई का श्रेय देखोगे तो यहाँ पे आर सर आर्थस इवन को हम श्रेय देते हैं कि सर आर्थस इवन के द्वारा ये खुदाई की गई थी। ये जो नाम है आपको याद रखने हैं। मिनोआई सभ्यता का जो खुदाई का श्रेय किसको जाता है, सर आर्थस इवेंस को जाता है। जब वहीं पर आप बात करोगे माइसीनियाई सभ्यता का श्रेय किसको जाता है, तो हेनरी सेलमन को यहाँ पे हम देते हैं कि इन्होंने इनके द्वारा ये सारी चीज़ें खोजा गया था, हेनरिच सेलमैन, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम हेनरी सेलमैन की जो खुदाई थी उसके परिणाम स्वरूप इस सभ्यता के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। साथ साथ में इस सभ्यता को जो नाम था माइसीनियाई सभ्यता स्थल के नाम पर पड़ा, जो स्थल था वहाँ पे, जो जगह था उसके नाम पर इसका नाम दिया गया। इस सभ्यता के जो प्रमुख केंद्र थे ताराइसियन, पेलोस और थेबस करके, आर्चमेन करके, ये सारे जो केंद्र के तौर पे माने जाते थे। नोबो नोसोस नोसोस करके ये सारे केंद्र थे। जैसे इंडिया के अंदर में, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ तो जैसे आज़ादपुर हो गया, कश्मीरी गेट हो गया, राजीव चौक हो गया, ठीक है। तो अगर हमें दिल्ली के बारे में जानकारी चाहिए तो इन जगहों पे अगर खुदाई होगी तो ये सारी चीज़ें उनके बारे में जानकारी हमें मिलेगा। तो सेम चीज़ यही था कि जब माइसीनियाई स्थल के बारे में हमें जानकारी के जो स्रोत थे, परिमाण थे, वो किसके आधार पर मिलने वाले थे, खुदाई के आधार पर मिलने वाले थे। तो खुदाई के जो प्रमुख केंद्र थे, जहाँ पर सभ्यता का प्रमुख केंद्र के तौर पर जिसको जाना गया खुदाई के बाद, तो ये इन क्षेत्रों को वो प्रमुख केंद्रों के तौर पर जाना गया।
इस सभ्यता में जो बस्तियां थी वह अलग अलग राज्य के रूप में थी, जो भी बस्तियां थी अलग अलग राज्य के रूप में डिनोट थी, ये माना जाता था। उन पर शासन भी अलग अलग योद्धा सरदारों का होता था। ये सरदारे जो थे वनस शाही पदवी धारण करते थे। उनको जो सरदार हुआ करते थे, सबसे पहले पूरा राज्य, राज्य के अंदर में अलग अलग बस्तियां बनी हुई हैं और हर बस्ती का जो है शासक या योद्धा सरदार हुआ करता था। उस पर शासन जो कौन करता था, योद्धा सरकार सरदार करता था और हर बस्ती का एक अलग होता था। ये जो सरदार हुआ करते थे अपने आप को वनस्क शाही पदवी धारण करते थे और रखते थे, अपने आप को बोलते थे कि हम वनस शाही पद्धति के हैं, पदवी के हैं। ठीक है, अपने किला बंदी शाही महलों में रहा करते थे, उनके एक शाही महल हुआ करते थे। शासकीय संप्रभात वर्ग, शक्तिशाली योद्धा, कुलीन वर्ग और विस्तृत नौकरशाही को शामिल किया गया था। ठीक है, इसके अंदर में जो कौन कौन से रहते थे, तो शासकीय संप्रभात वर्ग रहते थे, शक्तिशाली योद्धा, कुलीन वर्ग रहा करते थे और नौकरशाही वर्गों को भी इसके अंदर में ऐड किया गया था। अर्थव्यवस्था के हर क्षेत्र में नौकरशाही का नियंत्रण था। आप देखोगे जिस समय की हम बात कर रहे हैं तो कई सारे राज्यों के अंदर में सही तरीके से विकास करने की जो विकास की स्पेलिंग है वो भी नहीं पता था। उस समय पे यूनान के अंदर में नौकरशाही व्यवस्था जैसी चीज़ें के बारे में बात की जाती थी, नौकरशाही व्यवस्था के बारे में सोचा जाता था और उस समय था पूरे यूनान के अंदर में अर्थव्यवस्था के जो प्रमुख केंद्र थे नौकरशाही व्यवस्था का नियंत्रण रहता था। अब नौकरशाही व्यवस्था होता क्या है, ब्यूरोक्रेट्स जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं, I S I P S officer जो रूल को इम्प्लीमेंट करवाते हैं, ठीक है, जो भी अधिकारी हैं जो रूल को इम्प्लीमेंट करवाते हैं, गवर्नमेंट के मैसेज को लोगों तक पहुंचाते हैं, ठीक है, रूल को कायम रखने में जो हेल्प करते हैं उसको हम नौकरशाही बोलते हैं। ठीक है, आगे मैं बात करूं, ये बड़े पैमाने पर विदेशी व्यापार में संलग्न थे, ठीक है, वो जुड़े हुए थे। इनकी आयात, जो आयात की वस्तुएं थी वो सोना, तांबा, टीन की निर्यात की वस्तुओं के अंदर में तेल और मिट्टी के बर्तन और कपड़े होते थे। आयात के अंदर में वो सोना, चांदी, टीन के ऊपर में आयात करते थे और निर्यात के अंदर में वस्तुओं में तेल, ठीक है, वस्तुओं में जो तेल होता था उसको और मिट्टी के बर्तन और कपड़ों का निर्यात करते थे। माइसीनियाई सभ्यता का अगर समाज देखोगे कई सारे वर्गों में बटा हुआ था। माइसीनियाई सरदार मधुमक्खी के छत्ते के आकार के मकबरे में दफनाया जाता था। जो मक जो सरदार की अगर मृत्यु हो जाती है तो उनको मधुमक्खी के छत्ते के आकार के मकबरों में दफनाया जाता था। जिन मकबरों से धन प्राप्त, धन और कलाकृति के आधार पर यह अनुमान लगाया जाता है कि इन सरदारों के पास बहुत सारा धन होता था। मृत्यु के पश्चात ये भी देखा गया उन सरदारों को जब दफनाया जाता था तो उनकी जो बेशकीमती चीज़ें होती थी वो भी उनके साथ में रखी जाती थी। इसका सबसे मेन पर्पस क्या होता था कि सरदार दोबारा जन्म लेगा, इस तरह की अवधारणा होती थी। लोगों का ये मानना था, पुनः जन्म में विश्वास करते थे, जिसके आधार पर ये मानते थे कि अगर स्वर्ग में गया, नरक में गया कहीं पे तो उनको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, कभी रात बेरात में मान लो बंदा आ गया चलते फिरते मरने के बावजूद भी, या फिर कभी वो वापस जन्म लिया, ठीक है, तो वो उसकी संपत्ति उसी को मिले, इसके आधार पर ये चीज़ें की जाती थी। जैसे आज के समय में हमारे इंडिया के अंदर में बहुत सी चीज़ें कॉमन है, मतलब ये ये डायलॉग का मतलब कॉमन है, कहीं भी किसी भी क्षेत्र में बिलोंग करते हो कि आप खाली हाथ आए थे, नंगे आए थे आप धरती पे, ठीक है। कुछ जो भी आप यहाँ पे हाय हाय मचा रखे हो, हाय हाय मतलब क्या, होड़ मचा रखे हो कि मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, ठीक है, इतना पैसा लूटना है, इतना पैसा करना है, तो वो जो है आप क्या पैसा साथ में लेके जाने वाले हो? तो बिल्कुल भी नहीं। ये हम अपने आसपास में अक्सर सबको सलाह दे रहे होते हैं। पर यहाँ पे जो यूनान के अंदर में देखा गया, मिसीनियाई सभ्यता के अंदर में देखा गया, जो सरदार हुआ करते थे, जिनके पास धन संपत्ति ज़्यादा होती थी, तो उनके लोगों का मानना होता था कि पुनः जन्म लेने वाले हैं। दूसरा मानना होता था कि अगर मान ले बंदा वापस आ गया, ठीक है, तो वो पूछेगा ना भैया मेरी संपत्ति किधर है, ठीक है, तो संपत्ति किधर है, तो पता बोला पता बोलेंगे कि बेटे ने तेरे खा गया या फिर इस बंदे ने हड़प लिया, ऐसा तो बोल नहीं सकते। तो उनकी संपत्ति उन व्यक्तियों को ही वापस दे दी जाती थी जिसके मृत्यु के दौरान जो भी मकबर मकबरे बनाए जाते थे उसके अंदर में डाल दी जाती थी। माइसीनियाई सभ्यता के अंदर में जो विभिन्न दस्तावेज मिलते हैं उनके आधार पर कहा जाता है कि ये लोग लिखना जानते थे, ठीक है। इन्होंने अपनी एक लिपि भी विकसित कर ली थी जिसको लीनियर बी के नाम से जाना जाता है। अब देखो ऊपर वाला जो लिपि था जिसके अंदर में हमने पढ़ा था लीनियर ए के नाम से, जिसको अभी तक पढ़ा नहीं गया है, ठीक है। मिनोआई सभ्यता के अंदर में जो लिपि थी उसको लीनियर ए के नाम से जाना गया, जबकि यहाँ पर जो मिसिनियाई सभ्यता है, माइसीनियाई सभ्यता, यहाँ पे जो इनकी लिपि है उसको लीनियर बी के नाम से जाना गया, ठीक है, यहाँ पे बी के नाम से इसको जाना गया। इस लिपि को उन्नीस सौ बावन में, ठीक है, वेरिक्ट वेंट्रिक माइकल ने पढ़ा था, वेंट्रिक माइकल वेंट्रिस माइकल ने पढ़ा था, और यह बताया था कि ये जो लिपि है यूनानी भाषा का प्रारंभिक रूप के रूप में ही जाना गया। जिस तरह का यूनानी भाषा का जो स्टार्टिंग का जो रूप था उसी तरीके की ये लिपि लीनियर बी थी। इस सभ्यता को 1200, ये जो सभ्यता थी पूरी 1200 ईसा पूर्व तक कायम रही, ठीक है, ये माना जाता है। 1200 ईसा पूर्व में भूमध्य सागर के क्षेत्र में कांस्ययुगीन सभ्यता के समाप्त होने के साथ एक बार फिर कबीलों का देशांतरण शुरू हुआ। अब देखो जैसे ही कांस्ययुगीन, जो कांस्ययुगीन सभ्यता थी 1200 में समाप्त होती है, जहाँ पे मिस्यूनियाई सभ्यता समाप्त हो जाता है, उसके बाद क्या होता है कि जो कबीले होते हैं जो जंगलों में रहा करते थे उनका देशांतरण एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होना, पर प्रवास होना या इधर से उधर घूमना, वो स्टार्ट हो जाता है। जहाँ पे आमतौर पर आप देखोगे माइसीनियाई सभ्यता के पतन के आधार पर या फिर पतन के जो कारण था डोरियाई आक्रमण माना जाता है। डोरियाई आक्रमण क्या मतलब कबीलों का आक्रमण माना गया, और हालांकि यह धारणा मान्य नहीं रही, ठीक है। अलग अलग लोगों की, जैसे अब देखो मैंने ऊपर वाले जो आपका था मिसुनियाई सभ्यता, ठीक है, उसके अंदर मैंने बताया कि भाई किस प्रकार से उनका पतन हुआ, तो वहाँ पे पतन का जो मेन स्वरूप देखा गया मैं जो हमारे बुक के अंदर में, उसमें बता के चला गया कि इसके अंदर प्राकृतिक आपदाएं, ज्वालामुखी का फटना, ठीक है, भूकंप आना, ये सारी चीज़ें मानी गई प्राकृतिक आपदा के कारण से पतन हुआ। पर मिसीनियाई सभ्यता के अंदर में ये बोला जाता है कि जो कबीले थे जब उनका देशांतरण शुरू हुआ, प्रवास शुरू हुआ, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापन शुरू हुआ, जिसके बाद माना गया कि इसका पतन हुआ होगा। या फिर दूसरा जो बाहरी आक्रमण था, जैसे दूसरे दूसरे कबीलों का आक्रमण होना, ठीक है, जो लोग थे वो विस्थापित तो नहीं हो रहे थे पर उनके ऊपर आक्रमण हो रहा था, उसके कारण से उनका पतन हुआ होगा, ये भी माना जाता है। पर ये धारणाएं बहुत सारे लोग एक्सेप्ट नहीं करते, उसको मान्य नहीं मानते। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। हमारा तीसरा टॉपिक अंधकार युग के बारे में हम बात करते हैं। अंधकार युग के जब हम बारे में डिस्कस करते हैं तो अंधकार इसका नाम कैसे पड़ा भैया, चलिए आप कमेंट करके बताइएगा, मुझे भी पता चले आपको क्या पता है। अंधकार युग के बारे में जब हम बात करते हैं तो प्राचीन यूनान की इतिहास में कालक्रम देखोगे, जो इसका टाइम पीरियड देखोगे तो 1200 से लेकर 800 ईसा पूर्व का जो पूरा टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड को हम अंधकार युग के तौर पे जानते हैं। इस समय में माइसीनियाई शहरों का पतन हो चुका था, जो इससे ऊपर की जो सभ्यता थी माइसीनियाई सभ्यता की, उसका पतन हो गया था और लीनियर बी जो लिपि थी उनकी लुप्त हो चुकी थी, गायब हो चुकी थी। इस समय की जानकारी के स्रोत बहुत कम उपलब्ध हैं, ज़्यादा उपलब्ध नहीं है। इस समय इसी कारण से इसे अंधकार युग कहा जाता है। अंधकार युग कहने का रीज़न क्या है कि भैया उनके बारे में जो ऊपर के आपने दो सभ्यता पढ़े ना, तो खुदाई के बाद बाकी चीज़ों के बाद उनकी जानकारी के स्रोत मिले, उनकी लिपि मिली, बाकी चीज़ें मिली, पर जो ये अंधकार युग है इसके अंदर में जो ये पूरा टाइम पीरियड था इसके बारे में कुछ मिला ही नहीं। ठीक है, देखो 1200 ईसा पूर्व तक तो मिला चीज़ें कि भैया ये वाला चीज़ ऐसा था, ये वाला चीज़ ऐसा था, पर 1200 ईसा पूर्व के बाद में कुछ चीज़ें मिली ही नहीं, प्रॉपर प्रमाण नहीं मिला, जिसके बाद ये माना गया कि भैया इसके इसको तो कुछ मिल ही नहीं रहा, तो मतलब क्या ये अंधकार में है, इसका भविष्य अंधकार में है, तो इसको अंधकार युग के नाम से जाना गया। ठीक है, अंधकार युग की चार शताब्दियां तक, मतलब जो अंधकार युग था चार शताब्दियों तक कायम रहा, जिसके अंदर में 800 ईसा पूर्व में इसका अंत हुआ, 1200 से लेकर 800 ईसा पूर्व तक चलता रहा। इसी युग में दो महान यूनान काव्य इलियड और ओडिस लिखे गए थे। ठीक है, इलियड और ओडिस जो लिखे गए काव्य, सबसे बड़े काव्य रचना थी, वो भी इसी टाइम पीरियड में लिखे गए, जिसके रचनाकार होमर माना जाता है। होमर के द्वारा ये दोनों रचनाएं लिखी गई थी, काव्य इलियड और ओडिस। ये महान काव्य प्राचीन यूनान के नए ऐतिहासिक युग के संबंध में ऐतिहासिक जानकारी के स्रोत के तौर पर जाने गए। आधुनिक इतिहासकार अंधकार युग के अध्ययन की सुविधा के लिए इसे दो भाग में बांटकर स्टडी करते हैं। देखो, अंधकार युग को पढ़ने के लिए कि अंधकार युग था कैसा, तो उसको वो दो टाइम पीरियड में बांट देते हैं। एक टाइम पीरियड के अंदर में वो कहते हैं कि इसको हम 1200 से लेकर, ठीक है, 1050 तक के बारे में स्टडी करने वाले हैं, और दूसरे के अंदर में 1050 से लेकर 800 टाइम पीरियड तक स्टडी करने वाले हैं, जिससे जो उसका टाइम पीरियड उसको ईजी हो सके अंडरस्टैंड करने के लिए। और इस काल के अंदर में मिसीनियाई सभ्यता के पतन के बाद में कबीलाई जो देशांतरण हुआ वो किस प्रकार से हुआ उसको हम यहाँ पे इस लेके चलते हैं और इसको स्टडी करते हैं। यहाँ के जो शहर थे, शहरों का जो केंद्र था वो पतन होता चला गया और जनसंख्या भी घटने लगी। इस पहले उपकाल के में देखने के लिए मिलता है, पहली बार देखा गया कि जो शहर की जो जनसंख्या वो घट रही है, पलायन कर रही है और धीरे धीरे उनका देशांतरण, जो कबीले हैं वो देशांतरण होना शुरू हो गया, जनसंख्या घटना शुरू कर हो गई। ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है। इस जनसंख्या के घटने की पुष्टि 1300 से लेकर 1100 ईसा के पूर्व के बीच में पुरातात्विक साक्ष्य के आधार पर किया जाता है। ठीक है, जो पुरातात्विक साक्ष्य साक्ष्य प्रमाण हुए पर प्राप्त हुए तेरह सौ ईसा पूर्व से लेकर ग्यारह सौ ईसा पूर्व के बीच का जो पूरा टाइम पीरियड है उसके अंदर में ये माना गया कि हाँ यहाँ पे जो रहे होंगी चीज़ें वो घटना स्टार्ट हुआ, मतलब वहाँ पे जनसंख्या कम हुई, ये माना गया। बस्तियों की घटती चली गई, बस्तियाँ भी जो थी वो घटती चली गई और इसका आकार भी छोटा होता चला गया। ठीक है, कांस्य से बनने वाले जो जो धातु थे जैसे टीन, तांबा बाहरी देशों में से मंगाया जाता था और उसका व्यापारिक मार्ग भी समय समय पर बाधित होता चला गया। इस व्यापारिक मार्ग के बाधित होने के कारण जिस संबंध में जो, का, जो किस क्या कारण था उसके संबंध में विद्वानों में मतभेद है। जैसे व्यापार तो बाधित हुआ, रास्ते जो बाधित हो रहे थे क्या रीज़न है, तो अलग-अलग विद्वानों का अलग-अलग यहाँ पे लॉजिक्स रहते हैं। एक हज़ार ईसा पूर्व के आसपास में यूनान की नई अर्थव्यवस्था और नए सामाजिक ढांचे का सूत्रपात हुआ, ये माना जाता है। मिसीनियाई सभ्यता के पतन के बाद, जो मिसीनियाई सभ्यता था उसके पतन के बाद जो कबीलाई का देशांतरण हुआ उसके परिणाम स्वरूप पूरे प्रायद्वीप में यूनानी भाषीय लोग भर गए थे और उसका यूनानी भाषा का प्रचार प्रसार हुआ। दक्षिणी इटली में भी यूनानी बस्तियां बसाई गईं। इस अवधि में तीन प्रमुख यूनानी बोलियां का उदय हुआ जिसमें डोरिक, एवलिक और आयोनिक भाषा मानी जाती है। तीन अलग-अलग भाषाएं यहाँ पे यूनानी बोलियों का विकास होता है जिसमें डोरिक, एवलिक और ओयानी, ओयोनिक भाषा आती है। इस काल को लौह संक्रमण काल के तौर पे जाना गया। मतलब अब यहाँ पे हम एक हज़ार के आगे की बात कर रहे हैं, एक हज़ार के आगे किस प्रकार का चल रहा है, ठीक है, धीरे धीरे समय आगे बढ़ता जा रहा है। तो अब यहाँ पे नया शुरुआत देखा गया, यहाँ पे इसको लौह काल के तौर पे माना गया जहाँ पे लोहे की खोज हो चुकी थी, लोहे का उपयोग लोगों द्वारा किया जा रहा था। इस काल को लोहे की प्रौद्योगिकी विकास के आधार पर देखा गया। लोहे का जो प्रौद्योगिकी का उद्भव था, ठीक है, उसके कई सारे संबंध में हमें जानकारी नहीं मिलती कि किस कारण से हुआ, कैसे हुआ, इसका जानकारी हमें नहीं मिलता है। पुरातात्विक प्रमाणों के आधार पर भी इतना कहा जाता है कि जो अनातोलियाई जो थे और मेसोपोटामिया के जो लोह प्रौद्योगिकी का जो प्रयोग था उनसे पहले हुआ, ये मान के चलते हैं। अनातोलिया और उत्तरी मेसोपोटामिया में जो लोहे का प्रयोग है, लोहे का प्रयोग सबसे पहले हुआ, ये मानकर चला जाता है अनातोलिया और मेसोपोटामिया के अंदर में। एक बार लोहे का जो प्रौद्योगिकी था आने से पूरे यूनान के अंदर में लोहे का तेजी से प्रचार प्रसार बढ़ा और लोहे का उपयोग बढ़ा। इससे पहले तांबे और टीन का आयात पर यहाँ पे लोग निर्भर रहते थे, ठीक है। बारह सौ ईसा पूर्व में जब पूर्वी भूमध्य सागर टूटा और यूनानी धातु के जो प्रौद्योगिकी में संकट उत्पन्न हो गया, क्योंकि तांबे और टीन की जो प्राप्ति थी वो लोगों को अब नहीं हो पा रहा था, ठीक है। जब भूमध्य सागर का जो व्यापार होता है, जब वो बंद हो जाता, रास्ता बंद हो गया, जब टूट गया, तब उसके बाद उनको कमी खलती है किसकी, तांबे और टीन की यहाँ पे जरूरत खलती है। लोहे का जो प्रौद्योगिकी के आने के अंदर में क्या हुआ, धातु प्रौद्योगिकी की शुरुआत हो जाती है, वहाँ पे धातु का उपयोग की शुरुआत हो जाती है। यूनानी धातु के पास लोहे का भंडार था जिसके कारण से वो लोहे का उपयोग सही तरीके से करने लगे। इसी कारण से लोगों ने किसी का भी जो अधिक प्रयोग, मतलब किसी का भी अधिक प्रयोग करना शुरू कर दिया। इसी का मतलब जो लोहा था, जब देखो जब टीन का वहाँ पे टीन और तांबे का जो उपयोग था वो तो बंद हो गया, व्यापार बंद हो गया, क्योंकि वहाँ पे भूमध्य सागर के जो थ्रू जो व्यापार था वो टूट गया था। जिसके बाद उन्होंने लोहे की ओर शिफ्ट हुए, लोहे का फिर उनके पास पता चला कि भंडार है भाई, तो फिर उसी का उपयोग अधिक मात्रा में करना शुरू किया, क्योंकि टीन और तांबे का आयात में धन की भी खर्चा होती थी और लोगों के पास वहाँ पर लोहे का भंडार था। ठीक है, दूसरे उपचरण में यहाँ पे देखा गया 1050 से लेकर 800 ईसा पूर्व के अंदर में इस सभ्यता के विकास में प्रगति देखने के लिए मिलती है। इसमें लोहे की प्रगति और विशेष योगदान माना गया, इनके विकास के अंदर में विशेष योगदान के तौर पे चला गया। तो ये वाला यहाँ तक हमारा जो टॉपिक था वो अंधकार युग का था, वो कवर हो गया। इस पूरे टॉपिक के अंदर में हम तीन टॉपिक को हमने कवर किया। ठीक है, एक बार थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में वापस बता देता हूँ जिससे आपको समझ में आए। पूरा जो वीडियो है हमने दो पार्ट में बांट रखा है। पहला पार्ट के अंदर में हमने पढ़ने वाले थे आरंभिक यूनानी सभ्यता, जो हमने पढ़ लिया है, जिसके अंदर में हमने तीनों सभ्यता कवर करी। इस प्रारंभिक यूनानी सभ्यता का जो टॉपिक है इसके अंदर में आते हैं तीन सभ्यता, जहां पर हम बात करते हैं मीनोआई सभ्यता के बारे में, माइसीनियाई सभ्यता के बारे में और अंधकार युग के बारे में। अंधकार युग क्यों? क्योंकि इसके बारे में कोई भी साक्ष्य और प्रमाण हमें नहीं मिलते हैं। सेकंड वीडियो के अंदर में जो आपकी कल वीडियो आएगी उसके अंदर में हम बात करेंगे पुरातन और क्लासिकी युग के बारे में कि पुरातन और क्लासिकी युग किस प्रकार का और किस तरह से वो ग्रो कर रही थी। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे हमारा वीडियो एंड होता है, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में। और मैं आप सभी व्यूवर्स से, जो भी व्यूवर्स हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है, अभी हमारा जो न्यू MA History का जो प्लेलिस्ट मैंने बनाया है उसको सपोर्ट ज़रूर करें, क्योंकि जिस तरह का आपका रिस्पॉन्स अभी हमें दिख रहा है, मुझे नहीं लगता कि हमें कंटिन्यू करना चाहिए और वीडियो बनाना। ठीक है, ना ही आपके कमेंट है, ना ही आपके लाइक है, ना शेयर है, सब्सक्राइब है। बार बार बोलना अच्छा नहीं लगता, क्योंकि एक जैसे एक जो होता है यूट्यूबर है जिस जो आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब के लिए वर्क कर रहा है, ठीक है, जिसका वो इस तरह का मोटिव है, तो वो बोलता है तो अच्छा लगता है कि चलो फालतू का काम है। बट एक जब व्यक्ति आपको नॉलेज दे रहा है, जब आपके लिए वो वर्क कर रहा है, मेहनत कर रहा है, ठीक है, आपका जो काम है वो आसान बनाने की कोशिश कर रहा है, तब आप उसको उसके लिए कर सकते हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि हमारा बेस आधार वही है। ठीक है, उसी के लिए हम आगे बढ़ पा रहे हैं, उसी के जब वो आगे बढ़ता है तब हम अपना टाइम दे पाते हैं। नहीं तो मान के चलो आप कोई काम कर रहे हो और उससे आपको फ़ायदा नहीं दिख रहा हो तो आप क्यों करोगे, मैं अपना टाइम वेस्ट क्यों करूँगा इस पर। ठीक है, तो हमें आधार हमें उसे बनाना है तो उसके लिए आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना पड़ेगा, हमें सपोर्ट करना पड़ेगा, जिसके बाद हम अच्छे से और भी वीडियोस बना सकें। और हमारी दोनों चैनल जो हैं, नब इन्फो, जहां पर आपको IGNOU से जुड़ी जो भी अपडेट चाहिए, जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो मिल जाएगा, और The E Nub पे आपको जो भी आपके कोर्स का रिलेटेड अपडेट है वो यहाँ पर आता जाएगा, वीडियोस आती जाएंगी। जो MA History का new syllabus है अभी तो मैंने स्टार्ट कर दिया है, ये तीसरी वीडियो होने वाली है। धीरे धीरे करके और वीडियोस यहाँ पे मैं ऐड करता चला जाऊँगा, तो जिससे आपका syllabus भी टाइम पे कवर हो सके, इसकी भी हम कोशिश करेंगे। तो फटाफट लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और जो भी आपके मन में डाउट है वो उसको रेज कीजिए, कमेंट कीजिए, जिससे आपके डाउट भी सॉल्व हो। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.